हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं RAJ COMICS में THRILL HORROR SUSPENSE series की अगली कॉमिक्स LAASH KE TUKDE का पहला भाग। सावधान, कहीं कोई टुकड़ा आपके घर की किसी अलमारी में, किचन या बाथरूम में या फिर आपके स्कूल बैग में ही ना निकल आए। सन उन्नीस सौ नवासी, तीन दिसंबर की ठिठुरती रात, समय ठीक एक बजकर चालीस मिनट। कृपया कमजोर दिल के हमारे नन्हे पाठक इस कॉमिक्स को रात में ना पढ़ें। लेखक, इस कड़कड़ाती ठंड में पता चलती है इस नौकरी की कठिनाइयां। उसी क्षण रोंगटे खड़े हो गए वल्लभ के। ओह गॉड, पटरियों पर सफेद वस्त्र धारण किए वह स्त्री मरेगी ये तो। उफ, मैं गाड़ी इतनी जल्दी नहीं रोक सकता। धड़ाम की एक तेज आवाज के साथ ट्रेन का एक एक डिब्बा हिल उठा। थाम! आह! सन उन्नीस सौ नब्बे, तीन दिसंबर की ठिठुरती रात, समय वही एक बजकर चालीस मिनट। पा उफ, चिथड़े उड़ जाएंगे इसके तो। एक भूकंप सा आ गया और भयंकर गड़गड़ाहट दूर दूर तक रात्रि की निःशब्द निस्तब्धता को तोड़ती चली गई। ओह, और ये है चार दिसंबर इक्यानवे का न्यूज़पेपर। जरा डालो इसके मुख पृष्ठ पर नजरें। रेलवे बुलेटिन, तीन दिसंबर इक्यानवे का ट्रेन एक्सीडेंट। शरारत या किसी भटकती आत्मा का प्रकोप, लगातार तीसरी बार भयानक दुर्घटना, स्त्री का सफेद साया देखा गया। आत्मा का प्रकोप बिल्कुल बकवास, किसी की शरारत ही लगती है ये। इसी के साथ भड़क उठा गोविंद। बस यही तो खराबी है तुम सब में, कुछ समझने की कोशिश ही नहीं करते तुम लोग। तुम समझने की कोशिश करो गोविंद कि भूत प्रेत आत्मा ये सब मन के वहम है बस। मैं अस्थाना से सहमत हूं और मैं मांजरेकर से। अगर ये मन के वहम ही है विपुल तो तुम बताओ, हर साल पहले ही दिन, एक ही दिन और उसी समय भी ट्रेन दुर्घटनाएं क्यों हुई और क्या हुई? क्या हुई वो सफेद वस्त्र धारण की स्त्री जो हर दुर्घटना के वक्त वहीं दिखाई पड़ी? अपनी इसी बात को साबित करने के लिए ही मैंने तुम्हें ट्रेन वाली घटना बताई, ये न्यूज़ पढ़ाई, ताकि तुम तीनों इस बात को मान लो कि दुनिया में भूत प्रेत आत्माओं का भी कोई वजूद होता है। और अगर तब भी तुम उनका अस्तित्व मानने को तैयार नहीं हो तो बहुत जल्दी ही तुम्हें साक्षात रूप से इस बात का प्रमाण दूंगा मैं। ठीक एक सप्ताह पश्चात। ये कहाँ ले आए हो तुम हमें, जहां मैं साक्षात रूप से तुम्हें आत्मा के दर्शन करा सकता हूं? भेजा फिर गया तुम्हारा तो गोविंद। जो कुछ यहाँ देखोगे उससे तुम सबका भेजा फिर जाएगा my dear friends. Wrist watch की ओर देखता गोविंद एकाएक बेचैन सा नजर आने लगा। कहाँ रह गया? ठीक साढ़े छह बजे पहुंचना था उसे। तुमने किसी तांत्रिक या ओझा ओझा को तो नहीं बुलवाया?
किर किर हाँ बुलवाया। ये आवाज़ कैसी आ रही है गोविंद? किर किर। अरे देखो, उधर देखो, ये ये तो कब्र से रख रही है। गोविंद, ये ये सब क्या है? पता नहीं, मैं मैं खुद चक्कर में हूँ। किर किर। चारों के ही रोंगटे खड़े हो गए थे उस वक्त। <laughs> चुड़ैल, लेकिन वह तांत्रिक छंदा तो अभी आया नहीं और विपुल के कंठ से फंसी फंसी सी आवाज़ निकली। वह ज़मीन से एक फुट ऊपर चल रही है। कोई इंसान ऐसे नहीं चल सकता। गोविंद चीख पड़ा, भागो! विपुल मंजरे का अस्थाना मैं कहता हूँ भागो यहाँ से। सहमा, सहसा कठोर हो गया अस्थाना का चेहरा। गोविंद, अस्थाना को बेवकूफ़ नहीं बना सकते तुम। अस्थाना, क्या बक रहे हो तुम? अपनी बात साबित करने के लिए ड्रामा तुम्हारा ही रचा हुआ है। कह दो ये झूठ है। अस्थाना! ये लड़की चुड़ैल की भूमिका कर रही है सिर्फ़ तुम्हारे कहने पर। उफ! मंजरेकर हलक फाड़कर चिल्लाया, अस्थाना भागो! अस्थाना के जबड़े भिज गए। हाथ जेब में जाकर बाहर आया तो इस लड़की को तुम नहीं जानते ना गोविंद? उफ, अस्थाना ये चुड़ैल है, इसे गोली से उड़ाओगे तुम? <laughs> दांत पीसते हुए अस्थाना ने रिवॉल्वर सीधा किया। कब्रिस्तान का कोना कोना उस चीख से गूंज उठा। कब्र फाड़ कर निकली उस चुड़ैल का सीना सुर्ख होता चला गया। ये ये क्या किया तुमने अस्थाना? इसके सीने से तो खून बह रहा है। अगर ये आत्मा है तो फिर ये खून? अस्थाना की खोपड़ी उलट कर रह गई। इस तार पर लटकी चल रही थी ये। और मैं समझा कि ये चुड़ैल है। अस्थाना तुमने खून कर दिया अस्थाना? नहीं। यह खून मैंने नहीं, गोविंद गोविंद ने किया है। मैंने? चीख पड़ा अस्थाना। हाँ हाँ तुमने। ये ड्रामा तुम्हारा ही रचाया हुआ था। बकवास, मैं उस लड़की को जानता तक नहीं। तुम्हारे हाथ में रिवॉल्वर देखते ही मैं टूट पड़ता तुम पर। गोली नहीं चलाने देता मैं। सुना तुमने? गोली नहीं चलाने देता मैं। अगर जानता होता या इस ड्रामे का लेखक होता तो मरने नहीं देता उसे। मेरे ख्याल में गोविंद सच कह रहा है अस्थाना। अगर गोविंद सच कह रहा है तो फिर ये, फिर क्या है ये? ये लड़की खुद भूतनी बनने का ड्रामा कर रही थी क्या? मांजरेकर बोला, गोविंद, वो छिंदा अभी तक नहीं आया। छिंदा? हाँ ये काम उसका हो सकता है। छिंदा। आज ये सिद्ध हो गया कि सचमुच आत्माएँ नहीं होती। छिंदा ने हमें बेवकूफ़ बनाने की तैयारी की हुई थी। और जब उसका दांव नहीं चला तो वो हो गया नौ तो ग्यारह। छिंदा वाली बात सबके जहन में उतर गई। लेकिन उस हरामजादे ने हम सबको तो मुसीबत पर फंसा दिया ना। छोड़ो ये सब। इस लाश का क्या करना है, ये सोचो। इसे ठिकाने लगाना बहुत ज़रूरी है। कब्रिस्तान से बढ़िया जगह लाश ठिकाने लगाने के लिए दूसरी हो सकती है क्या? ये जिस कब्र से निकली है उसी में दफना देते हैं, उसे उस, इसे छुट्टी। नहीं मांजरेकर, इस तरह छिंदा को सबूत सौंप देंगे हम। निकट ही 200 फुट की ऊंचाई पर झरना है कालीबाड़ी में। तलाश, लाश को झरने में फेंक देते हैं। उतारो इसे। अंधेरा हमारे लिए वरदान साबित होगा। लाश के साथ सिर्फ़ 200 फुट की ऊंचाई भी भारी पड़ गई चारों को। इस झरने का पानी दरिया से होता हुआ सीधा समुद्र में जा मिलता है और दरिया की खूंखार पिराना मछलियाँ इस लाश को समुद्र तक भी नहीं पहुँचने देंगी। फेंको।
उसके बाद अंधेरे का सीना चीरती हुई कार का कब्रिस्तान से, कार कब्रिस्तान से रवाना हुई। शुक्र है सब काम आसानी से निपट गए। यह तो हम सोच रहे हैं। हाँ भव, मैं भविष्य में कोई भविष्य में कोई गड़बड़ ना हो तो बात है। उस रात चारों अस्थाना के घर रुके और अगली सुबह शुरू हुई मुसीबतों से जब गूंज उठी विपुल की चीखें, अस्थाना, मांजरेकर, गोविंद! विपुल? क्या बात है विपुल? उधर उधर बाथरूम में। क्या है बाथरूम में? लाश कब्रिस्तान वाली लड़की की लाश। क्या पकते हो? होश में तो हो तुम? लगता है रात भर सोया नहीं है या उस लाश के ही सपने देखता रहा है। विपुल! बाथरूम में जाकर अपनी आँखों से देख लो। चलो। लाश तो सचमुच थी वहाँ। उसी कब्रिस्तान वाली लड़की की लाश? उफ! ये ये क्या, ये यहाँ कैसे आ गई? हल्दी से पुत गए सबके चेहरे। विपुल निकट पहुंचकर दांत पीसता हुआ बोला, छिंदा छोड़ गया होगा, इसे यहाँ पर वह हरामजादा। उस सुअर का यहाँ नाम मत लो विपुल। लाश को हमने जहाँ से गिराया था, वहाँ से वहाँ से वह उसे हासिल नहीं हो सकती थी। इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद भी लाश को खरोच तक नहीं आई। बैठे बैठाई किस उलझन में फंस गए हम लोग भी। अस्थाना ने बाथरूम का दरवाज़ा बंद कर दिया। ये गोविंद अगर आत्माओं के चक्कर में ना पड़ता तो हम, मुझे क्या पता था कि बात यहाँ तक पड़ जाएगी। सवाल यह है कि मौजूदा परिस्थितियों में क्या किया जाए। लाश सड़नी शुरू हो गई है। हम सबके लिए मुसीबत बन जाएगी। इसे आज रात ही लाश को दफना दिया गया एक सुनसान स्थान पर। अब यह बाहर नहीं निकल सकेगी। उसी रात। उफ, थक कर चूर हो गया है बदन। अगले ही पल सारी थकान उड़नचू हो गई। दृश्य जो ऐसा था। बाजू की तरह झपट कर उसने चादर खींच ली और नो, उफ, ये नहीं हो सकता। ठीक दस मिनट बाद ये लाश हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी अस्थाना, मरवाएगी ये हम सबको। मगर ये लाश बार बार यहाँ पहुँच क्यों रही है? अपने हत्यारों को सजा दिलवाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं थ्रिल और सस्पेंस सीरीज़ की कॉमिक LAASH KE TUKDE के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।